है और हम आज बात करने वाले हैं कि हर व्यक्ति पक्षियों को पालना चाहता है और पक्षियों को पसंद करता है, क्योंकि पक्षियों में बहुत सारी खूबियाँ हैं। उनकी आवाज़ हो या फिर उनका कलर हो, उनका रहन सहन हो या सब कुछ। तो पक्षियों को पालने का, यानी जो टेम बर्ड्स है या फिर पालतू बर्ड्स है, ठीक है, वो बर्ड्स पालने के फ़ायदे क्या क्या होते हैं, उस पर हम आज बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा है, आपको मानसिक शांति मिलती है। यानी कि अगर आप बर्ड्स के साथ रहते हो तो उनकी जो आवाज़ है, पक्षियों की जो चहचहाहट है और उनके साथ अगर आप समय बिताते हो तो आपको मानसिक रूप से शांति मिलती है। और अगर आप किसी दिन बहुत ज़्यादा तनाव में हो या आपको कोई बात का टेंशन हो तो आप अपने बर्ड्स के पास जाकर थोड़े समय के लिए बैठते हो, उनकी एक्टिविटी देखते हो, उन्हें देखते हो, तो इन सारी बातों से आपका जो तनाव है, आपका जो टेंशन है, ये सारी चीज़ें कम होती है और आपको मानसिक रूप से शांति मिलती है। ये हो गया पहला कारण। दूसरा कारण है, दूसरा फ़ायदा है प्रकृति से जुड़ाव, क्योंकि हम कहीं ना कहीं प्रकृति यानी कि जो नेचर है उनसे जुड़े हुए हैं, हम हम उसी का ही एक अंश है। तो पक्षियों को पालने से हम प्रकृति यानी कि नेचर के करीब रहते हैं और प्राकृतिक परिवेश का अनुभव होता है कि प्रकृति में बर्ड्स जो है वो कैसे रहते हैं, उनके बारे में और ज़्यादा जानकारी मिलती है। और कहीं ना कहीं हम बर्ड्स को इतनी अच्छी तरह से केयर करते हैं, उन्हें तरह तरह के खाना जो वो खाना पसंद करते हैं, ये सारी चीज़ें करने में एक birdslover जो है, एक प्रकृति प्रेमी जो है, उनको बहुत खुशी मिलती है। ये हो गया दूसरा फ़ायदा। तीसरा है आपका सामाजिक जुड़ाव। तो क्या है कि अगर हम कोई भी जब पालतू जानवर है, कुत्ता, पक्षी कुछ भी पालते हैं, तो उनके साथ हमारा एक विशेष बंधन हो जाता है। हम उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करने लगते हैं, हम उनसे बहुत ज़्यादा हम उन उनके साथ जुड़ जाते हैं, उनके साथ एक, एक बंधन में बन जाते हैं और कई समय के बाद हम उनके बिना रह भी नहीं सकते हैं। तो आप अगर एक birdslover है तो आप जब बर्ड्स को रखते हो तो आपको उनके बिना अपना पूरा दिन अधूरा लगेगा।
जिससे कि हमें प्रेम और स्नेह की भावना महसूस होती है कि आपके अंदर जो फीलिंग्स है प्रेम की, स्नेह की, ये सारी हमें वो आप महसूस करोगे और ये सारी चीज़ें हैं जो आपको फ़ायदा पहुंचाते हैं। एक और है पारिस्थितिकी संतुलन। पारिस्थितिक संतुलन यानी कि हम जो पक्षियों को पालन करते हैं, उनको हम रखते हैं, तो कहीं ना कहीं जो पक्षी या जो पक्षी आज विलुप्त हो रहे हैं, जिनकी संख्या बहुत कम है, तो कहीं ना कहीं हम उनके संरक्षण में हमारा योगदान दे रहे हैं कि वो सारे birds जो है उनकी संख्या बढ़े और हम उनके संरक्षण में अपना कुछ योगदान दें। इससे क्या है कि पारिस्थितिक संतुलन जो है वो पर्यावरण में बना रहता है। इसके बाद वाला फ़ायदा है शिक्षा। तो कहीं ना कहीं हम पक्षियों को रखते हैं तो उन्हें देखकर और उनके सारी एक्टिविटी और बाकी सब कुछ की जानकारी लेते लेते हम बहुत सारी बातें जानने को मिलती है, सीखने को मिलती है। जैसे पक्षियों का व्यवहार कैसा होता है, वो कैसे रहते हैं, वो कैसे बड़े होते हैं, उनके बच्चे कैसे बड़े करते हैं, कब कब अंडे रखते हैं, उनमें मेल फीमेल कौन से होते हैं, उनकी आदतें, उनको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, वो कैसे रहना पसंद करता है, उनकी देखभाल, हम उनकी बहुत अच्छे से केयर भी करते हैं। ये सारी चीज़ों के बारे में हमें जानने को मिलता है और इनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। इसके बाद है शौर्य सौंदर्यवर्धन, यानी कि पक्षियों को पालने से घर का जो वातावरण है वो सुंदर और आकर्षक बनता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि अगर आपके घर पे या किसी और के घर पे पक्षी है तो वो जो पक्षी है उनकी आवाज़, उनका कलर, बाकी सारी चीज़ें जो हमारे घर का सौंदर्य बनाता है, हमारे घर का वातावरण सुंदर बनाता है, उनकी आवाज़ बहुत मधुर होती है और आपका घर जो है वो एक जीवंत अनुभव लगता है कि आपके घर के आसपास या आपके घर में बहुत सारे birds हैं और उनकी आवाज़ से आपका पूरा दिन होता है। जैसे गांव में कैसे birds की आवाज़ आती है जो अभी शहर में देखने को नहीं मिलती है या सुनने को नहीं मिलते हैं इतने ज़्यादा। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी अब पक्षी प्रेमी हैं और आप पक्षियों को पालना चाहते हैं तो यह सारे फ़ायदे हैं। पक्षियों का पालन जो है वो एक खुशी, सुखद अनुभव है और आपको लाभदायक भी हो सकता है और होता ही है। ठीक है, वो न केवल हमारे जीवन को आनंद में लाता है, ठीक है, आपका जीवन तो खुशियों से भर ही देता है, साथ में आप प्रकृति के प्रति हमारा जो दायित्व है वो भी हम कहीं ना कहीं पूरा करते हैं। तो ये इतने सारे फ़ायदे हैं फ्रेंड्स एक birds को पालने के, उनकी सेवा करने का, उनका केयर करने का। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपके घर में कौन सा birds है ये आपको कमेंट में बताना है।
अगर आपको चैनल को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और आपको किस और टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट में ज़रूर बताना, उस पर वीडियो आ जाएगा। फ्रेंड्स, अपने और अपना बर्ड्स का ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.